अब की बार किसकी बनने जा रही है सरकार? आप लगातार IndiaTV पर हमारी विशेष कवरेज देख रहे हैं, लेकिन एक तस्वीर आई है, अब आपको दिखा देती हूं। चांदनी चौक से जो उम्मीदवार हैं प्रवीण खंडेलवाल, वो इस वक्त मंदिर दर्शन करने के लिए पहुंचे हैं, जीत का आशीर्वाद लेने के लिए पहुंचे। और ये तस्वीरें आज आपको दिन भर दिखाई देंगी। जितने उम्मीदवार हैं वो भगवान के दर पर मत्था टेकने जरूर जाते हैं। एक सीट जो चांदनी चौक वाली सीट है, उसी के बारे में कहा जा रहा है कि दिल्ली के सात लोकसभा सीटों में से एक सीट जो फंसी हुई दिखाई दे रही है वो चांदनी चौक का लोकसभा सीट है, जहां पर एक तरफ प्रवीण खंडेलवाल हैं, दूसरी तरफ जेपी अग्रवाल है, वो भी कांग्रेस के सीनियर लीडर है। तो बड़ा ही दिलचस्प रहने जा रहा है दिल्ली के सात लोकसभा सीटों पर क्या जनादेश आने जा रहा है। आज नतीजा सबके सामने होगा। अरविंद केजरीवाल भी मंदिर गए थे, उन्होंने भी हनुमान जी के दर्शन किए थे, उसके बाद फिर उन्होंने जेल जाने से पहले बहुत बड़ी बड़ी बातें कही थी। लेकिन जो लोकतंत्र में जनता कहती है मोल उसका सबसे ज्यादा होता है, और जनता तो अपना जनादेश दे चुकी है। आज तो बस नतीजों का दिन है। आ, हमारे सहयोगी निर्णय कपूर भी हमारे साथ जुड़ गए हैं। निर्णय, वेरी गुड मॉर्निंग आपको भी। आ, राहुल जी, एक तस्वीर जो अभी हमने दर्शकों को दिखाई है, प्रवीण खंडेलवाल, एक जो सीट चांदनी चौक की सीट वही सबसे ज्यादा फंसी हुई दिखाई दे रही है। नेताओं का मंदिर दर्शन करना, मत्था टेकना, आज सब कुछ दिखाई देने वाला है।
देखिए, बड़ी इंटरेस्टिंग सीट है चांदनी चौक की। एक तो प्रवीण खंडेलवाल जो हैं वो व्यापारियों के नेता हैं, काफ़ी समय से व्यापारियों के साथ काम करते आए हैं। हमने ये भी देखा था कि जब देश में ये बात हो रही थी कि वॉलमार्ट जैसे जो स्टोर्स आए, तब भी जो व्यापारियों की बात रखने वालों में प्रवीण खंडेलवाल सामने आए थे। तो ये एक इंटरेस्टिंग सीट इस वजह से भी है कि देखिए, over the period of time Chandni Chowk में हुआ ये है कि व्यापारियों की दुकानें तो वहाँ हैं, लेकिन वो सब जमुना पार रहते हैं, मतलब या <laughs> उसकी साइड रहते हैं। तो वोटर्स वो जमुना पार के हैं, वो ईस्ट दिल्ली के वोटर्स हैं, लेकिन उनका व्यापार चांदनी चौक में है। चांदनी चौक में एक मुस्लिम जो एरिया है वो भी बड़ा प्रोमिनेंट है। तो ये फैक्टर्स ऐसे हैं जिसमें ये माना जा सकता है कि हाँ, क्योंकि इस बार ये भी कहा जा रहा है और आपके जो एग्जिट पोल हैं वो भी ये दिखाते हैं कि मुस्लिम जो हैं वो कहीं ना कहीं बड़ी तादाद में विपक्ष की ओर मुड़े हैं। और बहुत ज़्यादा।
राहुल जी, आपने जब दुकानों की बात कही तो मेरे दिमाग में दुकान के नाम पर पार्टी की भी दुकान <laughs> दिखाई देने लगी। समीर जी, जब हम दुकानों की बात करते हैं, दिल्ली की सात लोकसभा सीट, किसकी दुकान बंद होने जा रही है और किसकी दुकान में वो जो पूड़ियां अभी हम देख रहे थे, ये पूड़ियां खाई जाने वाली, लड्डू खाए जाने वाले हैं।
देखिए मीनाक्षी जी, दो लोकसभा चुनाव से शटर खुला ही नहीं किसी का, तो दुकान बंद होने का सवाल ही नहीं है। मतलब 2014 आप देखोगे और 2019 देखोगे तो विपक्ष का तो शटर ही नहीं खुला दुकानों का यहाँ पर कि खुले और बंद हो। तो मुझे लग रहा है कि जो 2014 में था वही 2024 में रहने वाला है।
देखिए आ गए लड्डू।
इस बार फिर शटर खुलने नहीं वाला है दुकान का।
400 पार या दो सौ पचानवे?
सर 400 पार तो मुझे मतलब थोड़ा मैं डावाडोल हो रहा हूँ, लेकिन ये सही है कि इस बार 300 पार भारतीय जनता पार्टी आराम से हो रही है और 336 एनडीए मुझे लगता है कि पहुंचेगा आराम से, इसमें कोई दो राय नहीं है।
किसके? अच्छा।
और सभी दलों ने एक, ये तो चुनाव एक युद्ध ही होता है, ये अहिंसक युद्ध है, बस ये कह सकते हैं। और सारी पार्टी ने अपनी ताकत से युद्ध को लड़ा है। परिणाम आज सामने आएगा, लेकिन युद्ध के पहले कुछ चुनाव परिणाम तय हो जाते हैं कि कौन जीतने वाला है। मुझे लग रहा है ये चुनाव परिणाम भी वैसा ही था, बस ये दिखना है कि कौन कितने मार्जिन से जीत रहा है।
तो आपको क्लैरिटी है मोदी जी जीत रहे हैं।
हंड्रेड परसेंट बिल्कुल, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हंड्रेड परसेंट।
अब समीर जी तो डामाडोल हो गए 400 वाले आंकड़े से। शांतनु जी, अभी भी आप कायम हैं ये 400 पार वाले आंकड़े को लेकर? अब तो खैर रिजल्ट्स आना शुरू हो जाएँगे, लेकिन स्थिति अभी भी आपकी कायम है, उसी स्टैंड पर कायम है आप?
देखिए, जिस तरह से आप लोगों ने एग्जिट पोल दिखाया और बाकी सब चैनलों ने एग्जिट पोल दिखाया, तो रुझान तो सबको पता है। और लोकसभा चुनावों में ट्रेंड कभी खराब नहीं हुआ पिछले दो बार से एग्जिट पोल्स का, तो मेरे ख्याल से 400 पार पहुँचता है तो हम लोग देखेंगे। लेकिन दूसरा, हमें जितनी बार चैनल पे आज इलेक्शन कमीशन को सल्यूट करा जाए वो कम है। उन नंबरों को बार बार कहा जाए कितने सारे वोटर हैं, कितने रिटर्निंग ऑफिसर, प्रिसाइडिंग ऑफिसर, उसके लिए एक बार इलेक्शन कमीशन को सल्यूट। और हम लोग कई बार अपने देश को गाली देने की आदत है। यूके में पिछली बार छाछठ पैंसठ परसेंट वोटिंग हुई थी, यूएस में पिछली बार छाछठ परसेंट वोटिंग हुई थी। तो हमारा इलेक्शन एक बड़ा फेयर और बहुत रोबस्ट, टेक्निकली रोबस्ट और प्रोसेस वाइज रोबस्ट इलेक्शन, उसके लिए मेरे इलेक्शन कमीशन को सल्यूट करें। एक बार नंबरों में आ जाएँगे तो शायद वो बात पीछे रह जाएगी।
देख, कल खड़गे साहब ने सारे सरकारी अफसरों के नाम एक चिट्ठी लिखी है और उन्होंने कहा है कि आपका दायित्व देश के प्रति है, ये मत भूलिएगा आज गिनती के दिन।
कांग्रेस के चिट्ठी प्रेम पर मुझे बड़ी हँसी आती है। एक्चुअली जो अपील कल वो अफसरों से कर रहे थे या अपने कार्यकर्ताओं से चुनाव समाप्त होने के बाद कांग्रेस मुख्यालय पहुँचने का कर रहे थे सौरभ जी, अगर यही अपील वो चुनाव के दौरान अपने कार्यकर्ताओं से वोटिंग स्टेशन पे पहुँचने के लिए कर लिए होते तो आज उनकी स्थिति अच्छी होती। पूरे चुनाव के दौरान वो एक गुटखा हाथ में लेके संविधान बताते हुए संविधान बचाने की वकालत करते रहे। जब चुनाव समाप्त हो गया तो जो आईएनडीआईए गठबंधन दल हैं, उनके नेता जो संविधान बचाने के लिए मरने मारने पे उतारू थे, अब संविधान को दरकिनार करके मरने मारने पर उतारू हैं। बलिया के सनातन पांडे जी का बयान आपने सुनी लिया कि या तो डीएम की लाश होगी या हमारी लाश होगी। पप्पू यादव का सुनी लिया, akhilesh yadav जी का सुनी लिया, आरजेडी का सुनी लिया। तो इस तरह से अगर आप देखेंगे तो ये संविधान बचाने वाले लोग हैं।
नहीं, क्या है, क्या आपको उनकी क्या मनस्थिति दिखाई दे रही है आज? क्या जो भी जनादेश होगा हर कोई स्वीकार करेगा ना उसको हर बार की तरह?
करना ही पड़ेगा। ये गांधी का देश है, यहाँ हिंसा नहीं चल सकती, यहाँ कैपिटल हिल नहीं हो सकता, यहाँ कोई रूस और चीन नहीं है। वो अगर कोई मुगालते में है तो जनता ही उनको सबक सिखा देगी। सरकार और कानून व्यवस्था तो बाद की बात है, जनता ही दौड़ा लेगी उनको अगर कोई गड़बड़ी करने का प्रयास करेगा तो।
मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि ये नहीं भूलना चाहिए कि ये गांधी का देश है और यहाँ अहिंसक तरीके से ही विरोध दर्शाया जाता है। और एक दस सेकंड और आपका लूंगा, ये जो सारा प्रपंच रचा गया है ये ध्यान हटाने के लिए किया गया है कि rahul gandhi के नेतृत्व पर कोई प्रश्न चिन्ह खड़ा न हो, वो हार की हैट्रिक होने जा रही है उनकी। तो rahul gandhi बेदाग बचा के निकाल लो कि बीजेपी वालों ने बेईमानी कर ली, नहीं तो राहुल तो जीत ही रहे थे। ये समझने वाली बात है, ये एक बड़ी महीन सी बात है जिसको कांग्रेस पार्टी के नेताओं ने वो परकोलेशन ऑफ परसेप्शन थ्योरी के आधार पर लागू किया है देश में।
राहुल जी की, राहुल जी की बात आपने कर दी, rahul gandhi की, और राहुल जी आप ही से मेरा सवाल है कि अगर आज परिणाम कांग्रेस के पक्ष में नहीं आते हैं, दो सौ पचानवे वाला आंकड़ा जो वो कोट कर रहे हैं, अगर ऐसा नहीं हो पाता है, ये तीसरी हार होगी लगातार rahul gandhi की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने। इसके बाद क्या भविष्य दिख रहा है आपको rahul gandhi का?
देखिए, एक ज़रूर ब-, ये बात तो ज़रूर कांग्रेस में उठेगी कि क्या, क्या ये नेतृत्व जो है वो कांग्रेस को आगे ले जा सकता है। देखिए, कांग्रेस में, में बहुत ज़्यादा ये बात चलती रही है कि गांधी परिवार के इतर कोई भी, अ, व्यक्ति जो है, अ, कांग्रेस को आगे नहीं ले जा सकता है। लेकिन बार-बार ये आवाज़ें भी उठी हैं कि क्या सच में, अ, गांधी परिवार को कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व पे रहना चाहिए। ऐसी भी बातें कांग्रेस के अंदर से ही उठी हैं। तो एक बार फिर मंथन ज़रूर होगा, क्योंकि जिस तरह की हार, अ, देखिए 10 साल, अ, बीजेपी, अ, जो है सत्ता से बाहर रही थी, 10 साल कांग्रेस सत्ता से बाहर, अभी हाल की मैं जो दिन है उनमें देख रहा हूँ। तो ये जो अब का चुनाव होगा इसमें भी कांग्रेस जो है वो कहीं ना कहीं टूटती हुई दिखाई देती है। उसके नेता कांग्रेस से छिटक कर बाकी दलों में जा रहे हैं, उनको अपना भविष्य नहीं दिखाई देता। यंग नेता कांग्रेस के जो हैं वो, अ, अलग-अलग पार्टियों को ज्वाइन कर रहे हैं। तो कांग्रेस के लिए मुश्किल ज़रूर होगी कि अगर उसे एक पार्टी के तौर पर बिल्कुल, अ, मजबूत रहना है तो अंदर नेतृत्व किसका हो, कौन ऐसा व्यक्ति है जो आगे लेके जा सके। और rahul gandhi खुद भी, उनको भी सोचना पड़ेगा कि क्या मैं जो कर रहा हूँ वो सही है, क्या उन्हें साइड पे नहीं होना चाहिए। तो ये सब बातें होंगी। और जिस तरह से सोनिया गांधी जी की सेहत है वो वैसे ही राज्यसभा चली गई हुई है, तो क्या वो हेल्म ऑफ अफेयर्स में रहेंगी? ये सब बातें कांग्रेस के अंदर होंगी।
हम्म। लेकिन केवल rahul gandhi क्यों, आप एक ऐसे ही दल समाजवादी पार्टी की कर ले संजीव जी, akhilesh yadav ने जब से पार्टी की कमान संभाली है उन्होंने जीत तो दिलाई ही नहीं है अपनी पार्टी को, चाहे वो विधानसभा चुनाव हो गए, चाहे वो लोकसभा चुनाव हो गए,
नहीं, नहीं, नहीं,
एक बार
परफॉर्मेंस
नहीं, विधानसभा चुनाव में
दिलाई, एक बार नहीं, लेकिन मीनाक्षी ठीक कह
विधानसभा।
लेकिन
रही है सर,
नहीं, वो अपने
उस वक्त
तब मुलायम सिंह
वो मुलायम
उस वक्त
जी थे,
सिंह
मुलायम सिंह यादव
मुलायम सिंह यादव
कोई चुनाव
थे,
मुलायम सिंह
बिल्कुल
नहीं जीते, खुद कोई चुनाव नहीं
जी जिंदा थे तब।
वो मुलायम सिंह यादव की सरपरस्ती में उन्होंने चुनाव जीत लिया।
बिल्कुल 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 सहमत हूं आपसे।
मैं, मैं थोड़ा इससे असहमत हूँ मीनाक्षी। उसका कारण है कि एक होती है हार और एक होती है बहुत बुरी तरह हार। तो सिर्फ हारने पे नेता बदल जाए, कोई ऑल्टरनेटिव है क्या? क्योंकि जो उसका हमको ये सही बात है कि ये रीजनल पार्टी ज़्यादातर परिवार बेस्ड पार्टीज़ हैं, सबके एक फैमिली के लीडर्स हैं, लेकिन वो फैमिली उसकी धुरी है, वो कुछ हद तक बात कांग्रेस में भी लागू होती है। कांग्रेस को ज़रूर चयन करना चाहिए, बट akhilesh yadav ने पिछले विधानसभा चुनाव में भी काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी, हारे लेकिन मजबूत विपक्ष आया। जब विपक्ष बिल्कुल बिखरा हुआ हो, बिल्कुल खत्म हो जाए, आपको विपक्ष के दर्जा ही नहीं मिले संसद में, उस समय तो ये प्रश्न उठना बिल्कुल जायज़ है कि भाई कांग्रेस को क्या अपने नेतृत्व के बारे में पुनर्विचार करना चाहिए, करना चाहिए तो किस तरह से करना चाहिए, क्या प्रक्रिया सेट करनी चाहिए। कांग्रेस की प्रॉब्लम, सॉरी मैं अखिलेश से हट रहा हूँ क्योंकि अखिलेश पे मेरा व्यू बड़ा स्पष्ट है कि नहीं, अभी इस बार उसकी क्या परफॉर्मेंस रहती है, अगले विधानसभा में क्या परफॉर्मेंस रहती है। हो सकता है अगर नहीं जीते, बुरी तरह हारे, तो अपने आप ही कोई नई परिस्थितियां पैदा होंगी, कोई नया दल निकलेगा वहां पे। कांग्रेस का इशू ये है कि मैं ऐसे बहुत लोगों को जानता हूं, जैसे आनंद जी भी यहाँ लगातार कहते हैं और भी बहुत लोग हैं कि भाई कांग्रेस का जब तक उद्धार नहीं हो सकता जब तक ये गांधी परिवार काबिज है सत्ता पे। अब प्रॉब्लम ये है कि जो बाहर वाले हैं वो ये कहते रहे, लेकिन कांग्रेस ही तो बोलेंगे हमारा उद्धार जब तक नहीं हो सकता जब तक गांधी परिवार है। कांग्रेस ही घूम फिर के वहीं जाके अटक जाते हैं। और तो वो चयन या आवाज या वो बदलाव वो अंदर से उठना चाहिए और उसके रास्ते में नहीं आना चाहिए गांधी फैमिली को।
मेरे ख्याल से
अगर
मैं वैसे
उठा ना वो जी ट्वेंटी थ्री के फॉर्म में
फिर से ऐसी स्थिति होती है।
नहीं नहीं
akhilesh
उठा वो उभार।
नहीं, बड़े
yadav पे मैं एक बात कह देता हूँ, ये पहला ऐसा चुनाव होगा जब उनके अंदरूनी परिवार की कलह जो है वो खत्म हुई है। akhilesh yadav अकेले पूरी तरह से पार्टी पे हावी हैं। ये देखने वाला चुनाव होगा akhilesh yadav के लिए भी।
नहीं, अभी आपने कहा कांग्रेस के अंदर से आवाज उठे ना, उठी थी, आवाज उठाने वाला यहां बैठा हुआ है शहजाद पूनावाला, इन्होंने आवाज उठाई थी कांग्रेस पार्टी के खिलाफ।
नहीं, वैसे कांग्रेस, akhilesh yadav पर आप लोग सवाल पूछ रहे हैं।
कांग्रेस जी शहजाद जी आ रहा हूं,
राहुल जी ने, राहुल जी ने मध्य प्रदेश चुनाव के समय बोला था कि अरे इन छोटी सी पार्टी है यार, चार छह जिलों की पार्टी है, इनके बारे में क्या बात करना। ये rahul gandhi का वक्तव्य है, मेरा नहीं, जिस पे अखिलेश जी बहुत नाराज भी हो गए थे, अगर आपको याद हो कि मैं रात दो बजे तक बैठा रहा, मुझे कुछ नहीं बताया ना।
चिरकुट पार्टी कहा था उन्होंने,
चिरकुट पार्टी
Who is Akhilesh?
वो तो
अखिलेश जी
नहीं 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 नहीं,
कमलनाथ
Who is Akhilesh?
ने, अखिलेश जी ने कहा था,
ये सब बातें कमलनाथ ने कही थी,
कमलनाथ ने कही थी।
कमलनाथ ने की।
not rahul gandhi, सॉरी।
ये ये मुझे मुझे मुझे
मतलब ये सवेरे सवेरे से ही गलत बयान शुरू करें।
नहीं नहीं गलत बयानी नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि राहुल जी, राहुल जी ने, मैं चिरकुट की बात नहीं कर रहा हूं, आप बयान देख लीजिए।
ये कमलनाथ के बयान थे। नहीं, हुज अखिलेश वगैरह ये सब कमलनाथ के बयान।
राहुल जी के, राहुल जी का बयान है अखिलेश मतलब समाजवादी पार्टी के बारे में कि बड़ी छोटी सी पार्टी है, रीजनल पार्टी है, उन, उनके बारे में क्या बात करना। ये रिकॉर्ड पे है, अगर आप कहिएगा तो थोड़ा मेहनत करनी पड़ेगी। यूट्यूब पे आजकल थोड़े यू, यूट्यूब पर, यूट्यूब पर
अरे मुझे ध्यान नहीं आ रहा वैसे ये
उन्होंने कहा, कमलनाथ ने कहा था अखिलेश
rahul gandhi बड़े पॉपुलर हैं।
कमलनाथ ने तो बहुत
वो
वखिलेश छोड़िए अभी, ये
ही,
तो वो
बोला था।
कमलनाथ ने जो कही थी गलत बातें, लेकिन राहुल का ऐसा बयान हो तो आप जरूर
अखिलेश वखिलेश छोड़ दीजिए, इस पर हमने चूंकि डिबेट किया था एक, इसलिए मुझे याद है। बिल्कुल,
एनीवे, खैर ये कोई अभी अभी डिस्कशन का टॉपिक नहीं था।
ज्ञानवर्धन करें मेरे।
चलो
बहरहाल शहजाद पूनावाला, देखिए कांग्रेस पार्टी बड़ी होपफुल है। उन्होंने कल उन्होंने कहा कि भाई दो सौ पचानवे इस वक्त इंडिया गठबंधन का हर नेता दो सौ पचानवे का जो आंकड़ा है वो रट रहा है। मैं आपसे यहां चर्चा ये चल रही थी, अगर कांग्रेस तीसरी बार हारती है जो आप कह रहे हैं होगा, तो वो होगा तो कांग्रेस में क्या होगा?
देखिए, मुझे लगता है सौरभ जी 2014 का इलेक्शन उनके हाथ से गवर्नेंस गया, 2019 में रेलेवेंस गया और 2024 में उनका एग्जिस्टेंस खत्म हो जाएगा। क्योंकि आप एक चीज नोट कीजिए, हम लोग को थोड़ा सा और आकलन करना चाहिए।
ओ
2009 से लेकर 2024 आते आते कांग्रेस ने कोई नए वोट नहीं जोड़े हैं और भारतीय जनता पार्टी ने इस कालखंड में साढ़े सात करोड़ वोटर से आज वो 25 करोड़ वोटर पर खड़ी है।
जोड़े जोड़े।
कई सारे पुराने टेम्पलेट से जिससे बीजेपी को देखा जाता था कि ये नॉर्थ की पार्टी है, ये सो कॉल्ड काउ बेल्ट की पार्टी है, ये हिंदू हिंदी की पार्टी है, इसका साउथ में कोई एग्जिस्टेंस नहीं है, ये ईस्ट में आ नहीं सकती।
नौ में तो जोड़े। बाईस तक आई थी यूपी में।
ये सारी पुरानी धारणाएं तोड़कर Bharatiya Janata party pan national party बनेगी। एक और चीज नोट कीजिए, अगर आज हमारा केरला से सांसद आता है तो ऐसा कोई राज्य नहीं बचेगा जहां पर भारतीय जनता पार्टी का लोकसभा सांसद नहीं होगा जो बड़े स्टेट्स माने जाते हैं। और कितने स्टेट्स है जहां पर कांग्रेस को एक भी सांसद नहीं है, और फिर भी कांग्रेस पार्टी नेशनल पार्टी और BJP party is a cow belt party. ये चीजें जो है, ये ट्रेडिशनल टेम्पलेट्स जो है पॉलिटिक्स का, वो बदलेगा। और परफॉर्मेंस नॉट परिवार, इस टेम्पलेट को भी राजनीतिक दलों को स्वीकारना होगा। ये पॉलिटिक्स ऑफ परफॉर्मेंस के लिए मैंडेट है कि 10 साल बाद पूरी दुनिया में थैचर देख लीजिए, टोनी ब्लेयर देख लीजिए, वो इस प्रकार के मैंडेट से नहीं चुनकर आते हैं।
ठीक है, अब नतीजे आने के बाद इसका विश्लेषण भी होगा कि किसके सर पर जीत का सेहरा बनता है और कौन हार कर अपना मुंह लटकाकर वापस लौटता है।
नेहरू जी का भी मैंडेट कम हुआ था।
ये तो थोड़ी देर बाद स्पष्ट होना शुरू हो जाएगा।